क्या हाल है दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. इस video में हम लोग ये देखेंगे कि Candlestick चार्ट और Orderflow chart के बीच में डिफरेंस क्या है और कौन सा वाला बेहतर है और सब ट्रेडर को कौन सा चार्ट यूज़ करना चाहिए। Candlestick चार्टिंग में कैंडल्स होते हैं जो इन्फॉर्मेशन को ओपन, हाई, लो, क्लोज इन चार डेटा पॉइंट्स के साथ डिस्प्ले करते हैं। यहाँ पे जो कैंडल हम लोग देख रहे हैं ये एक सिंपल सा डाउन कैंडल है। तो जनरली Candlestick Charts के साथ वॉल्यूम को डिस्प्ले किया जाता है और यहाँ पे ये जो वॉल्यूम बार है ये इस कैंडल के ड्यूरेशन में कितना वॉल्यूम ट्रेड हुआ उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। यहाँ पे भी मैंने एक ड्राइंग बनाया है। हम लोग यहाँ पे ये मान के चलते हैं कि ये एक पाँच मिनट का कैंडल है और इस पाँच मिनट के ड्यूरेशन में 25,000 लॉट्स के वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। अभी अगर हम लोग इस कैंडल को देखते हैं तो हमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिल रहा है। हम लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं कि यहाँ पे ओपन हुआ और ये हाई था और उसके बाद प्राइस नीचे आया, यहाँ पे लो बनाया और यहाँ पे प्राइस क्लोज हो गया और यहाँ पे इस कैंडल के ड्यूरेशन में इतना वॉल्यूम ट्रेड हुआ था। इसके अलावा हमें यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। हमें नहीं पता कि इस प्राइस से इस प्राइस के बीच में कहाँ पे किस प्राइस रेंज में कितना ट्रेड हुआ, हमें नहीं पता है। और ये जो वॉल्यूम यहाँ पे ट्रेड हुआ है ये जिस लोकेशन पे या फिर जिस प्राइस रेंज पे ज़्यादा हुआ है वो भी नहीं पता। क्या ज़्यादातर वॉल्यूम इस कैंडल के ऊपर ट्रेड हुआ है या नीचे के सेक्शन में ट्रेड हुआ है वो हमें नहीं पता है। अभी हम लोग एक Orderflow chart देखते हैं और हम लोग ये देखते हैं कि वहाँ पे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होता है। यहाँ पे अभी आप लोग जो देख रहे हो ये, ये जो कैंडल था इसी का Orderflow chart है। आजकल जो Orderflow सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो आपको बहुत तरीके से Orderflow chart को सेटअप करने के ऑप्शन देते हैं और यहाँ पे मैं आपको बस एक तरीका दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे भी अगर आप लोग देखोगे तो ये भी एक कैंडल जैसा ही दिख रहा है। तो हमें यहाँ पे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, हम लोग यहाँ पे इस रेड कलर को देख के बता सकते हैं कि ये एक रेड कैंडल है। तो उसके बाद हमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, हम लोग कह सकते हैं कि प्राइस यहाँ पे ओपन हुआ है और यहाँ पे प्राइस का हाई था और उसके बाद प्राइस नीचे आया और यहाँ पे लो है और यहाँ पे प्राइस क्लोज हो गया है। ये सब इन्फॉर्मेशन हमें इस Candlestick चार्ट में भी मिल रहा है। और यहाँ पे जो हमने वॉल्यूम की बात की थी उसे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, तो वॉल्यूम भी यहाँ पे मिल रहा है। तो Candlestick चार्ट में जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल था वो इन्फॉर्मेशन हमें इस Orderflow chart में भी मिल रहा है। इसके अलावा हमें यहाँ पे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है ये देखेंगे। तो यहाँ पे इस Candlestick चार्ट में मैंने बताया था कि हमें यहाँ पे नहीं पता कि इस प्राइस रेंज से ये प्राइस तक बीच में किस प्राइस में क्या-क्या ट्रांजैक्शन हुआ या फिर कितना ट्रांजैक्शन हुआ नहीं पता, पर यहाँ पे आपको कुछ नंबर्स दिख रहे हैं। ये नंबर्स यहाँ पे हर एक प्राइस रेंज में कितना ट्रांजैक्शन हुआ इसके बारे में बताता है। और यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर मैंने यूज़ किया इस कैंडल को, इस Orderflow कैंडल को प्लॉट करने के लिए, ये मुझे ऑप्शन देता है कि बाई साइड और सेल साइड के ट्रांजैक्शन को भी दिखाने का। तो यहाँ पे जो आप लोग इस लेफ्ट साइड में देख रहे हैं ये सेल मार्केट ऑर्डर्स है, तो ये सेल साइड के ऑर्डर्स है। और यहाँ पे जो आप लोग राइट साइड में देख रहे हैं ये बाई मार्केट ऑर्डर्स है, तो ये बाई साइड के ऑर्डर्स है। यहाँ पे मैं Orderflow के बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, पर, अम, यहाँ पे ये सेल साइड है और ये बाई साइड है। जैसे मैंने कहा बहुत सारे तरीके से आप लोग Orderflow chart को सेटअप कर सकते हैं, ये बस एक तरीका है। तो यहाँ पे, अ, अगर हम लोग इस पर्टिकुलर, अ, सेक्शन देखेंगे तो जो भी प्राइस पॉइंट था यहाँ पे, अ, यहाँ पे 114 लॉट सेल साइड में ट्रेड हुआ, एग्रेसिव मार्केट ऑर्डर था, और 86, अ, लॉट्स बाई साइड में ट्रेड हुआ। तो यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट में सेलर्स ज़्यादा भारी थे। और एक और बात, यहाँ पे जो नंबर्स आप लोग देख रहे हैं ये मार्केट ऑर्डर्स है। तो जब भी मार्केट ऑर्डर्स आता है तो प्राइस मूव होता है। Orderflow चार्ट में हम लोग मार्केट ऑर्डर्स देखते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग इन नंबर्स को देखोगे तो क्या आप लोग ये बता पाएंगे कि कहाँ पे इस कैंडल में ज़्यादा ट्रांजैक्शन हुआ है? तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली बता सकते हैं कि इस कैंडल के लोअर सेक्शन में ज़्यादा ट्रांजैक्शन या फिर ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड हुआ है, क्योंकि यहाँ पे बड़े नंबर्स है और यहाँ पे छोटे नंबर्स है। तो इससे पता चलता है कि जो सेलर्स थे उन्होंने यहाँ से ऊपर से यहाँ तक प्राइस को आसानी से लेके आए, कुछ एग्रेसिव सेलिंग भी था, और यहाँ आने के बाद सेलिंग और एग्रेसिव हो गया क्योंकि यहाँ पे बड़े नंबर्स दिख रहे हैं। और जैसे ही और नीचे गए हम लोग, यहाँ पे नंबर तो बड़े होते गए, सेलिंग ज़्यादा होता गया, पर प्राइस उतना नीचे नहीं जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे ऊपर जो नंबर आप लोग देख रहे हैं वहाँ पे तो कम नंबर्स है, पर यहाँ पे नीचे इतने बड़े नंबर्स होने के बाद भी सेल साइड में प्राइस नीचे नहीं जा रहा है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो भी एग्रेसिव सेल कर रहा है उसको कोई तो बाई कर रहा है। इसके अलावा आप लोग यहाँ पे जो नंबर्स देख रहे हैं उनमें से कुछ नंबर्स को यहाँ पे हाईलाइट किया गया है। सेल साइड में ज़्यादा नंबर्स है इस कैंडल में, और बाई साइड में यहाँ पे हमें एक नंबर हाईलाइट होके इस तरह दिख रहा है। तो यहाँ पे ये जो नंबर्स हाईलाइट हो गए हैं इसे हम लोग इम्बैलेंस कहते हैं।
इम्बैलेंस मतलब एक प्राइस पॉइंट में अगर एक साइड से तीन गुना या फिर उससे ज़्यादा ट्रांजैक्शन होता है दूसरे साइड में, तो उस साइड को हाईलाइट किया जाता है। यहाँ पे इसको हमेशा डायगनली कंपेयर किया जाता है। फॉर एग्जांपल ये जो 95 है उसको 25 से कंपेयर किया जाता है और यहाँ पे जो 46 है उसको 10 से कंपेयर किया जाएगा, 294 को 88 से, 114 को 10 से, 540 को 55 से और ये जो 864 है उसको 28 से। सो, जब हम लोग ऐसे डायगनली कंपेयर करते हैं तो अगर एक साइड में जो नंबर है वो दूसरे साइड से तीन गुना या फिर उससे भी ज़्यादा है तो उन नंबर को इस तरह हाईलाइट किया जाता है। यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर मैंने यूज़ किया वहाँ पे मैंने तीन गुना या फिर उससे ज़्यादा स्पेसिफाई किया था। आप लोग जितने गुना चाहते हैं वो सेटिंग आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका मतलब ये है कि एक साइड में एग्रेशन ज़्यादा था। उसके बाद यहाँ पे जो कंटिन्यूस इम्बैलेंस रहता है, जब तीन या फिर उससे ज़्यादा रहता है तो हम लोग उसको कुछ इस तरह हाईलाइट करते हैं और इसको इम्बैलेंस जोन कहते हैं। क्योंकि यहाँ पे सेल साइड में तीन या फिर उससे ज़्यादा इम्बैलेंस है तो हम लोग इसको सेल इम्बैलेंस बोलते हैं। यहाँ पे एक और सेल इम्बैलेंस है। तो ये सब जोन्स है या फिर प्राइस रेंज है जहाँ पे सेलर्स या फिर बायर्स ज़्यादा एग्रेसिव रहते हैं। तो यहाँ पे इस एग्जाम्पल में सेलर्स यहाँ पे ज़्यादा एग्रेसिव है। तो हम लोग इसको कुछ इस तरह एक्सटेंड करेंगे। अगर फ्यूचर में जब प्राइस यहाँ पे आता है तो तो यहाँ पे रेजिस्टेंस मिल सकता है। सेलर्स यहाँ पे अपना पोजीशन डिफेंड करने की डिफेंड करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर सेलर्स एग्रेसिवली ट्रेड कर रहे हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन भी हमें यहाँ पे orderflow से मिलता है। इसके अलावा एक और चीज़ है, वो है कि यहाँ पे ये जो प्राइस पॉइंट है यहाँ पे इसको कुछ इस तरह हाईलाइट किया है। यहाँ पे इसका मतलब ये है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम इस प्राइस पॉइंट में, इस कैंडल में ट्रेड हुआ है। इसको हम लोग पीओ से कहते हैं, पॉइंट ऑफ कंट्रोल। इन सब के बारे में जब मैं orderflow के कोर्स बनाऊंगा तो तब सिखाऊंगा। अगर हम लोग इस Candlestick चार्ट से कंपेयर करते हैं तो क्या-क्या इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा अवेलेबल है। हम लोग जानते हैं कि इस कैंडल में नीचे के साइड में ज़्यादा ट्रांजैक्शन हुआ और ज़्यादा सेल्स होने के बाद भी यहाँ पे प्राइस जितना नीचे नहीं गया है, मतलब है कि यहाँ पे कोई बाई कर रहा है और हम लोग यहाँ पे बाई मार्केट ऑर्डर्स भी कुछ बड़े नंबर्स में बाई भी हो रहा है मार्केट ऑर्डर को यूज़ करके। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप लोग इस Candlestick कैंडल को देख के ये डिसाइड करते हैं कि अच्छा यहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग हुआ है तो मैं बेच दूंगा, आप इस orderflow कैंडल देखने के बाद थोड़ा वेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको बायर्स का जो प्रेजेंस है वो आपको दिख रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि प्राइस सीधे रिवर्स होके ऊपर जाएगा। यहाँ पे बायर्स की एंट्री है पर वो सेलर्स को ओवर पावर करने में कामयाब होते हैं या फिर गिव अप करते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पे प्राइस ऊपर या नीचे जाएगा। तो अगर आप लोग Orderflow chart Use करते हैं या फिर orderflow कैंडल को देखते हैं तो आप यहाँ पे वेट करोगे कि नेक्स्ट क्या होता है, उसके हिसाब से आप लोग डिसीजन लोगे। तो अभी हम लोग अगर कंपेयर करते हैं orderflow कैंडल और Candlestick कैंडल को, तो हमें यहाँ पे कितना इन्फॉर्मेशन ज़्यादा मिल रहा है। और यहाँ पे जो मैंने बात की है वो बस बिगिनर्स के लिए जो बातें हैं उनके बारे में बात की है। यहाँ पे जब आप लोग इस चार्ट को बाकी कैंडल्स के साथ देखेंगे तो आपको पूरा कॉन्टेक्स्ट मिलेगा कि कौन क्या कर रहा है, बायर्स कितने स्ट्रांग है, सेलर्स कितने स्ट्रांग है, ये सब। मुझे लगता है कि हर किसी को Orderflow chart Use करना चाहिए उसके ट्रेडिंग में। कुछ लोग ये समझते हैं कि orderflow trading है वो एक सेपरेट मेथडोलॉजी है। हालांकि आप लोग सिर्फ orderflow Use करके ही ट्रेड कर सकते हैं। उसके साथ ही अगर आप लोग चाहोगे तो Orderflow chart जो है उसको आप लोग आपका जो ट्रेडिंग मेथडोलॉजी है उस, उसके साथ भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोग प्राइस एक्शन ट्रेडर है तो Orderflow chart आपका जो डिसीजन मेकिंग है उसको और बेहतर बनेगा, आपको थोड़ा सा यहाँ पे एज मिलेगा कि मार्केट में एक्चुअली क्या हो रहा है। तो फाइनली इस video में जैसे मैंने आपको पहले बताया था, Orderflow chart को बहुत बहुत डिफरेंट तरीके से दिखाया जाता है। तो ये बस एक तरीका था, मैं दो तीन तरीका और दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे यहाँ पे ये निफ्टी फ्यूचर्स का Orderflow chart है। तो यहाँ पे जो video में जो मैंने एग्जांपल में दिखाया था वो यहाँ से मैंने लिया था। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सेल इम्बैलेंस जोन था, बायर्स ने उसको ब्रेक करके प्राइस ऊपर लेके जाने की कोशिश की, पर सेलर्स वापस आके उनको नीचे लेके गए। और उसके बाद यहाँ पे एक और तरीका है, ये भी Orderflow chart है बट उसको थोड़ा डिफरेंटली प्लॉट किया है। बहुत सारे Orderflow charts के जो सॉफ्टवेयर है वो आपको बहुत डिफरेंट तरीके से प्लॉट करने का ऑप्शन देते हैं। एक और तरीका है, यहाँ पे ये एक और सॉफ्टवेयर है Quantower। यहाँ पे मैंने Orderflow chart को कुछ इस तरह सेट किया है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। मुझे यहाँ पे नंबर्स भी दिख रहे हैं, कितना बाई हुआ कितना सेल हुआ। उसके साथ ही यहाँ पे मुझे कहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड हुआ उसे इन वॉल्यूम बार के ज़रिए बेहतर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मुझे नंबर्स को देखते रहने की ज़रूरत भी नहीं है, बस देखने देखते ही मुझे पता चलता है कि ठीक है यहाँ पे अपर पार्ट में ज़्यादा ट्रांजैक्शन हुआ है। तो ये सब तो ये हो दोस्तों इस video के लिए। इस video को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगता है तो डिसलाइक कर सकते हैं। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। video को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आप लोगों को नेक्स्ट video पे मिलता हूँ। बाय।